आज मैं आपको नमक के बारे में बता रही हूँ, आप इसको किस किस में प्रयोग कर सकते हैं। खाने में तो प्रयोग करते ही हैं, पर मैं आपको और भी बता रही हूँ। अगर आपके दांत में दर्द है या दांत पीले हैं तो आप ये दो चम्मच नमक के लेके और एक चम्मच सरसों का तेल लेके इसको अच्छे से मिक्स कर लें और दिन में दो बार उंगली से लगा के दांत में रगड़ के लगाएंगे तो आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर जब भी आप लहसुन प्याज काटते हैं तो हाथों में बदबू सी हो जाती है तो आप ये नमक हाथों में लगा लोगे तो फिर ये लहसुन प्याज काटोगे तो आपके हाथों में बदबू बिल्कुल नहीं आएगी। अगर आप जब घर में फर्श पे पोछा लगाते हो तो आप पानी में नमक डाल लेंगे तो आप इसका पोछा लगाएंगे तो उससे मच्छर मक्खी कीड़े मकोड़े कुछ भी फर्श में नहीं आएगा। मिक्सी के जार अच्छे से नीचे से ब्लेड साफ़ नहीं होते हैं तो हमें इसको साफ़ करने में भी नमक काम आता है। आप ऐसे दो तीन चम्मच डाल के इसको मिक्सी में ऐसे अच्छे से दो तीन बार घुमा दोगे तो हमारे ये नीचे से ब्लेड अच्छे से साफ़ हो जाएंगे। अगर हमारे गले में दर्द हो जाती है तो हमने ये गुनगुना पानी लिया हुआ है, इसमें हम नमक डालकर दिन में दो तीन बार गरारे करेंगे तो वो भी हमारी ठीक हो जाती है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.